अलो वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल पेपर हैकर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपके कुश्चन नंबर 26 है ठीक है कुश्चन नंबर 26 से 20-25 कुश्चन हमें इसमें डिसकस करेंगे ठीक है जो कि आपके आपके अबजेक्टिव टाइब कुश्चन है ठ अगर आपने नहीं देखा है तो पहला वीडियो देख लीजिए ठीक है जो कि बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ठीक है हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बीस सी और सेकंड सेमेस्टर की ठीक है बीसी आपका सेकंड सेमेस्टर ठीक है तो चलिए बात करते हैं कुश्चन 26 कारवो हाइडेट के प्रमुक कारी है ठीक है जो आपका कारवो हाइडेट है उनका मुख कारी क्या होता है उनसे हमें क्या मिलता है करा शरीर की रोग निरुदक शक्ति को बढ़ाते हैं या शरीर में चिकनाई एवं सक्ति उत्पन करते हैं या अस्थियों को मजबूत करत है या शरीर में उर्जय ऑफ मुक्त पर्ण करते हैं तो इन में से कौन सा अंसर ठीक है आप आंसर करेंगे उसके बाद आप देखेंगे की आपने कितने आंसर सहीक ही है ठीक है तो answer करिए इसका क्या हो जागा यहां, क्या mad का सबसे प्रमुकारि यह क्या है इसका आएंसर आप करेंगे शलिई किसे क्वा जागा आपके अनसार तो इनको हम परद्शा ने को उस्तेथे उर्जा और शक्ती spot और शक्ति उत्पन करते हैं क्या करते हैं हमारे रोक निरोधक नहीं बढ़ाते ना देसक ओना ही चिकणाई शक्ति उत्पन goose ले सरी करते हैं तो आंसर कई झाद बनुझे को सरी vetyn खें आपको आज जागा कॉछला नमब्र काम क्या होता है तो शरीर आपने बताना है ठीक है चलिए क्या ये दो प्रकार के होते हैं क्या तीन प्रकार के होते हैं क्या चार प्रकार के होते हैं या आपके पांच प्रकार के होते हैं कार्वो हाइडरेट ठीक है तो कार्वो हाइडरेट की हम बात करें, आप answer करेंगे, क्या हो जागा आपका carbohydrate आप क्या carbohydrate, आइसर करेंगे आप कितने प्रकार के हो जाएंगे चलिए, question No. 26 का तो carbohydrate जैसे कि आप जानते यह आपके दो प्रकार के होता है कौन कौन से, एक तो आपका मोनो सेकराइड होता है और दूसरा कौन सा होता है आपका डाई सेकराइड ठीक है तो कितने तरह के होगे आपके दो तरह के ठीक है मोनो सेकराइड और डाई सेकराइड तो क्या हो जागा आंसर आपका यह हो जागा ठीक है कार्वो हाइडिट दो तरह के होते हैं मोनो सेकराइड और डाइसेकराइड कुश्चन नमबर 28 कार्बो हाइडरेड के संगठन का अंग नहीं है मतलब कि जिन से आपका कार्बो हाइडर जो मिलके बना होता है उनमें इनमें ऐसा कौन सा है जो कार्बो हाइडरेड में नहीं पाया जाता है यह आपको बताने ठीक है, तो कार्बो हाइटेट की संगटन, यानि की कार्बो हाइटेट में निम्न लिखित में से कौन सा नहीं पाय जाता है, क्या कार्बन पाय जाता है, या हाइटोजन पाय जाता है, आक्सिजन और नाइटोजन, ठीक है, तो कौन-कौन से पाय जाते हैं आपका कार्बोई एडिर नहीं संगठन का अंग नहीं है ठीक है कार्बोई एडिर्स में नाइटैजन आपका नहीं पाएजाता है तो आंसर इसका क्या हो जागा सही आंसर हो जागा आपका डी ठीक है नाइटोजन आपका नहीं पाया जाता है ठीक है यही आपको टिक लगाना है क्योंकि यहां पर क्या लिखा है नहीं लिखा हुआ ठीक है चलिए बात करें कंगे क्या हो जागा आपके अनुसार क्कैसीनई में पत्तों में यह पद्तों यह कि हारे पत्तों में क्या पाया जाता है क्लोरोफिल क्या पाया बत्तों का रंग का हरो टीक że tar is just आन्सर हो जागा कोश्च्य नमर 29 का 23 किया रहा कार्वोहाइटिट या आपका बूरा है या आपका शक्कर है ठीक है सभी कैसे आपका चक्र सभी मीठे होते मिन्स इनमें क्या है आपका शरकरा पाया जाता है तो सभी कैसे हैं मीठे और इनमें सभी में सरकरा पाया जाता है को कार्बो हाइडिट प्राप्ति की सुरूद क्या गुड़ बूरा और शक्कर यह सभी है या इनमें से कोई एक है तो आंसर करेंगे आप राइट आंसर क्या हो जागा D यानि कि ये सभी आपके सरक्रा युक्त ऐसे पदार्थ है जिनसे हमें कार्बो हाइडरेट प्राप्त होता है ठीक है चलिए तो आंसर क्या हो जागा आपका D Question number 31 कार्बो हाइडरेट के स्टार्च युक्त पदार्थ है ऐसे कौन से कार्बो हाइडरेट है जिनमें स्टार्च भी आपका पाया जाता है क्या गेहू है आपका या जो है आपका या बाजरा है आपका या ये सभी है तो आंसर करेंगे Question number 31 का क्या है आंसर करेंगे 31 का आंसर कीजिए क्या हो जागा चलिए तो भई स्टार्च युक्त पदार्थ ठीक है स्टार्च युक्त पदार्थ क्या हो जाएंगे आपके जो आपके अनाज होते है जैसे आपका गेहू हो गया ठीक है जो हो गया और बाजरा हो गया ये सभी इनमें सभी में कुछ न कुछ मात्रा में आपका starch पाय जाता है और ये क्या है आपके carbohydrate है ठीक तो क्या कहें देंगे हम ये सभी आपके हो जाएंगे ठीक है तो answer क्या हो जागा आपका D तो जो बाजरा और ग्यों आपके carbohydrate है लेकिन कैसे इनमें starch की मात्रा है ठीक है तो answer क्या हो जागा D हो लगा question number 32 कह रहा है बहे कार्वो हैड़ेट जिसमें शरकरा की एक ही हिकाई होती है उसे क्या कहते है ठीक है क्या होती है वही शरकरा की एक हिकाई होती है तो उसे क्या कहते हैं कार्वो हैड़ेट जब कार्वो हैड़ेट की हिकाई या आपस में मिलती रहती है दो या दो से अधिक मिल जाती है तो उनको हम क्या कहते है polysacurate कहते है ठीक है क्या कहते है polysacurate और यह प्रकरिया क्या कहलाती है आपकी बहुली करन ठीक है तो इनमें क्या कहलाएंगे जिसमें आपके केवल एक ही इकाई हो, ठीक है, क्या होता है, केवल एक उनिट होती है, उसे क्या कहते हैं, क्या मोनो सेकराइट कहते हैं, या डाई सेकराइट कहते हैं, या पॉली सेकराइट कहते हैं, या गलकोज कहते हैं, तो इन में से क्या आपका अंसर हो जागा, वै अंसर करेंगे चलिए करेंगे थर्टी टू का आंसर किया हो जागा तो जिनमें शरक्रा की केवल आपकी एक ही ही हुती है उन्हें हम क्या कहते हैं मोनो सक्रायड कह teste है ME dt long छब होता है जब यह दो और दो से अधिक मिल जाते थो हुम कह अधिक मिल जाते है तो उनको हम कहते है دाइसे किया दाइसे क्राइड जब इसक्यार्थो यह अधिक मुन स्क्राइड ठीक है और घुल्म annéeी क्या है आपका एक monosaccharide ठीक है चलिए तो क्या हो जागा आंसर आपका monosaccharide ठीक है क्या होते हैं जिनमें carbohydrate सरकरा की केवल एक ही आपकी एकाई होती है monosaccharide क्या लाते हैं आंसर क्या 1 ए हो गया आपका 33 कह रहा है फल सरकरा किसे कहते हैं ठीक है जब हमने फर्स्ट वीडियो में हमने पढ़ा था तो इसमें यह पहला दूसरा ही question था आपका कि जो है फ्रक्टोज या फ्रक्टोज क्या होता है ठीक है तो यह फल सरकरा की बात कर रहा है तो फल सरकरा किसे कहते हैं क्या glucose को कहते हैं, या starch को कहते हैं, या fructose को कहते हैं, या आपका सुक्रोज को कहते हैं, तो answer करेंगे 33 का क्या आओ जागा, चलिए, answer करेंगे 33 का, तो फ्रूट सरक्रा वे फ्रक्टोज जो है ऐसी सरक्रा है जिसे हम क्या कहते है फ्रूट सरक्रा फ्रूट सुगर के नाम से भी इसको जाना जाता है क्योंकि यह कहां पाय जाता है फलो में पाय जाता है ठीक है फलो में पाय जाता है और इसी को सबसे मीठी सुगर क्या कहते है सबसे मीठी शरकरा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, सबसे मीठी शरकरा के नाम से भी इसी को जानते हैं, ठीक है, किसको, fruit सुगर को, या fructose को, ठीक है, तो और ये आपका natural सुगर भी कहलाता है, ठीक है, question number 34, क्या है, 34, कहरा है, शरकरा की सबसे सरल इकाई कौन सी है, किसकी सगर की सबसे सरल एकाई कौन सी है यान की जिन से मिलकर वह बना होता तो उनमें सो कोई एक unit है उसको हम क्या कहेंगे क्या उसको starch कहते है या maltose कहते है या glucose कहते है या lactose कहते है ठीक है किसकी शरकरा की ठीक है तो क्या हो जागा answer 34 का answer करेंगे आप ABCD क्या हो जागा आपके अनुसार चलिए 34 तो सबसे अगर हम बात करें सरल एकाई की ठीक है किसकी सरल एकाई की तो यह क्या हो जाता है आपका गुलुकोज हो जाता है ठीक है क्या हो जाता है एक प्रकार का डाई सेकराइड है ठीक है क्या है आपका डाई सेकराइड है ठीक है तो ये आपकी क्या हो जाएंगी एक यूनिट हो जाएगी ठीक है यूनिट ये भी यूनिट है अपने आपने ये भी यूनिट है ठीक है तो क्या हो जागा आपका फ्रक्टोज नहीं दे चलिए बात करेंगे 35 की अनाजो में कितने प्रितिशत स्टार्च पाय जाता है ठीक है क्या बताना है स्टार्च की प्रितिशता बतानी किसमें अनाजो में ठीक है क्या आपका 20% पाय जाता है या 40% पाय जाता है या 50% पाय जाता है या 70% पाय जाता है तो answer किया हो जागा? अनाजो में किसका starch कितना पाय जाता है? ये आपको बताना है. 35 का answer करेंगे किया हो जागा? 35. चलीए. तो अनाजो में अगर हम starch की बात करें, तो ये जो है लगबक अधिक मात्रा में 70% के आसपास पाय जाता है. कितना? 70% ठीक है? और आजो में श्टारच आपका कितना परसन्ट हो जागा, 70% के आसपास हो जागा, ठीक है, 36, दूध में उपस्तित dysacryard है, ठीक है, तो ऐसा कौन सा dysacryard है जो आपका दूध में पाया जाता है, ये आपको बताना है, क्या सुक्रोज होता है, या आपका λैक्टोज होता है या माल्टोज होता है या इन में से कोई नहीं तो क्या आपका D है या A, B, C है ठीक है तो आंसर करेंगे दूद में ऐसा कौन सा डाइस सेकिराइट है जो इन में नीचे दे रखा है उसी को आपको बताना है ठीक है चली आंसर करेंगे A, B, C, Q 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 ऐपका हलका थोड़ा मीठा होता है, ठीक है, Question no. 37, कह रहा है, Carbohydrate की प्राप्ती होती है, कहां से आपको Carbohydrate मिलते है, इसी तरह का Question अभी हमने उपर भी पढ़ा था, ठीक है, तो क्या गुड़ से मिलता है आपको, यह शकर से मिलता है आपको, यह मका से मिलता है, या इन सभी से मिलता है carbon hydride बतायें के कहां से हमें carbon hydride मिलता है A, B, C, D option दे रखे हैं D इन सभी में से और बागी आपका एक एक है मक्का है दे रखा है, गुड़ दे रखा है और शक्कर दे रखा है 37 का answer करेंगे क्या हो जागा है तो दो आपसन होगे, यहां दो बाला दे नही रखा है, और मक्का से भी हमें कुछ ہے कार्भो हाइडिर्ट की प्राप्ती हो जाती है, ठीक है? तो क्या हो जागा, आंसर आपका D हो जागा ठीक है, इन सभी से हमें क्या मिलेगा? कार्वो हाइडिट ठीक है किस से गुड से हो गया शकर से और मक्का से हो गया ठीक है बूरा होता उससे भी हो जाता ठीक है तो आंसर क्या हो जागा आपका डियान की इन सभी से हमें क्या मिलेगा कार्वो हाइडिट 38 बोजन में उर्जा का स्रोत है बोजन में उर्जा का स्रोत है निकि सबसे ज़्यादा उर्जा हमें कौन से पदार्थ से मिलती है इनमें से भोजन में ठीक है चलिए क्या प्रोटीन से मिलती है या बसा से मिलती है या कार्वो हाइडेट से मिलती है या खनिज लबडों से मिलती है ठीक है तो प्रोटीन बसा और ये खनिज लबड ये तो जो है हमें उर्जा नहीं देते है ठीक है उर्जा हमें इनसे नहीं मिलती है तो उर्जा हमें किस जो है उर्जा का स्रोत है किसमें भोजन में इसलिए हमें भोजन में कार्वो हैड़िट की मात्रा लेनी चाहिए ठीक है चलिए question number 30 क्या कहे रहा है 39 sorry निम्न लिखित में से फल सरकरा किसको कहते हैं अभी हमने बढ़ादा ठीक है फल सरकरा बताएंगे क्या हो जागा क्या सुक्रोज को कहते हैं या ग्लुकोज को कहते हैं या फ्रक्टोज को कहते हैं या इन में से कोई नहीं तो फल सरकरा या फ्रूट सुगर किसे कहते हैं अभी हमने उबर जाना था बताएंगे क्या हो जागा तो फल सरकरा, question number 39 का answer करेंगे फल सरकरा के नाम से कौन जाना जाता है तो फ्रक्टोज हमारा फल सरकरा के नाम से जाना जाता है ठीक है, क्या है, फ्रक्टोज हमारा फल सरकरा के नाम से जाना जाता और इसको सबसे मेठी सुगर भी कहते है, ठीक है, चली question number 40 तो answer के आओ जागा आपका 39 का C 40 की बात करें बोजन का मुख्य तत्व है बोजन का मुख्य तत्व आपका कौन सा है ठीक है जो बोजन में होना चाहिए जिनके बिना आपका बोजन जो है balance diet नहीं माना जाता है तो ऐसा कौन सा एन में से तत्व है क्या बसा एबं protein दोनों है या vitamin है आपका या carbohydrate है या आपका ये सभी है तो answer करेंगे 40 का क्या हो जागा क्या गहारा बोजन का मुख्य तत्व कौन सा है ठीक है तो एन में से आप answer करेंगे A B C D का क्या हो जागा आपका answer ठीक है तो भोजन में सभी चीजे होनी चाहिए बसा भी होना चाहिए protein भी होना चाहिए carbohydrate भी होना चाहिए और आपके खनेज लबड भी होने चाहिए ठीक है तो इस आधार पर answer क्या हो जागा आपका D हो जागा क्या हो जागा डी हो जागा ठीक है तो भोजन में बसा एवं प्रोटीन भी होनी चाहिए कार्बो हाइडेट भी होना चाहिए और आपका बिटामिन भी होना चाहिए ठीक है तो ये सभी तत्व आपके कैसे हैं जो भोजन में होने चाहिए यह भोजन के मुख्य तत्तों है ठीक है जिस भोजन में आपके सभी चीजें जो सभी आपके तत्तों बिदमार रहते हैं उसी को हम बैलेंस डाइट कहते हैं ठीक है क्या कहते हैं उसे हम बैलेंस डाइट के नाम से जानते हैं ठीक है संतुलित आहर जो की प्रतिक व्यक्ति को लेना चाहिए, question number 41, कह रहा है, starch प्राप्ति का साधन है, यानि कि starch कहां से प्राप्त होता है, क्या आलू से मिलता है, या चाबल से मिलता है, या मैदा से मिलता है, या इन में से कोई नहीं, कहां से मिलता है आपको starch या आपको बताना, ठीक है, आलू, चाबल और मैदा या इन चाबल से तो हमें क्या मिलता या mówअ का यह हो जागा अपको यहाँальные का फूटीन का फूटीट में कीतने पर्सेंट आपका यह ढाटा यह आपको बताम ठीक है, इस टार्च कितने प्रित्सत पाया जाता है? इसी तरह का कोष्चन जो है उपने अभी उपर भी पढ़ाता है, क्या 20% होता है या 50% होता है या 60% होता है या इन में से कोई ने, तो कौन सा एक ऐसा आंसर है? कौन सी एक ऐसी परसेंटेज है जो अनाजो में इस और यहां को और सब्सक्राइं आपको अपया है यहां पर आपका 70 परसेंट कोई आपको और तो यहां पर आपका शिक्टी परसेंट का पाया जाता है ठीक है स्टार्चा आपका पाया जाता है किसमें अनाजों में चलिए question number 43 साधारार सरकरा होती है क्या होती है क्या सुकरोज होता है आपका या लेक्टोज होता है या गुलुकोज होता है या इन मेंसे कोई नहीं simple sugar के नाम से कौन जाना जाता है question number 43 का answer करेंगे क्या हो जागा, चली answer कीजी 43 का, आप बताएंगे answer क्या हो जागा, साधारण सरकरा ठीक है, क्या, साधारण सरकरा तो यह जो आपका सुक्रोज होता है, ठीक है, सुक्रोज जो होता है, आपका, इसको हम क्या कहते हैं साधारण सरकरा के नाम से जानते हैं इसे केन सुगर भी कहते हैं क्या कहते हैं केन सुगर या गन्य की चीनी के नाम से भी इसको जानते हैं क्या कहते हैं केन सुगर ठीक है चली तो आंसर क्या हो जागा सुक्रोज क्या है आपकी एक प्रकार की साधारण सरकरा है ठीक है 44 की बात करें करा गन्य के रसमें शरकरा पाई जाती है गन्य के रसमें कितनी परसेंट आपकी शरकरा पाई जाती है 12 से 15 परसेंट पाई जाती है या 16 से 18 परसेंट पाई जाती है या 18 से 21 परसेंट पाई जाती है या इनमें से कोई नहीं ठीक है तो बताना है कि गन्य के रस्मे कितनी सरक्रा पाई जाती यह आपका कुछन है आंसर करेंगे A, B, C, D या इन में से कोई नहीं क्या आपका आंसर हो जागा चलिए आंसर कीजिए क्या हो जागा आपका कुछन नंबर 44 का चलिए तो अगर हम गन्य के रस्मे सरक्रा की बात करें तो यह सबसे कम मात्रा में पाई जाती लगवग 12-15% ठीक है कितना 12% से लेकर 15% तक जो है आपकी सरक्रा पाई जाती किसमें गन्य में ठीक है बागी आपका वाटर पाई जाता है नेक्स्ट 45 कह रहा है शहद में कितने प्रित्सत फ्रक्टोज होता है तो फ्रक्टोज की प्रित्सता बतानी है किसमें भी शहद में कितना होता है क्या 25% होता है या 31% होता है या आपका 38% होता है या इनमें से कोई नहीं तो शहद में कितना प्रित्सत आपका फ्रक्टोज पाया जाता है फ्रक्टोज आपका क्या है ठीक है मोनो सैकराइड है क्या है आपका मोनो सैकराइड है ठीक है अब इसकी परसेंटेज कितनी है शहद में यह बताना है ठीक है मोनो सैकराइड आपका सुगर है क्या है क्या है कितना % होता है शहद में यह आपको बताना है 25 % 31 % या 38 % या कोई नि answer करेंगे question number 45 का क्या हो जागा? चली answer कीजिए क्या हो जागा? कितना % जो है यह पाया जाता? तो यह जो अगर हम बात करें fructose की शहद में आप आगे बात करेंगे question number 46, क्या है? 46 कहरा है, शक्कर की अधिकता दातों के समाप्त कर देती है, तो अभी यहाँ पर क्या आएगा? क्या समाप्त कर देती है दातों के तो शक्तर की अधिकता दातों के मसूलों को समाप्त कर देती है या दातों के एनेमल को समाप्त कर देती है या दातों की जड़ों को समाप्त कर देती है या इनमे से कोई नहीए, ठीक है, तो सरकरा की अधिकता, या चीनी की अधिकता किस चीζको कम कर देती है या किस चीजको समापत कर देती है धीरे-धीरे, ठीक है, एकदम तो नहीं कर तो क्या हो जागा आपका आंसर यह बताएंगा ठीक है तो भी सुगर की या आपकी शक्कर की अधिकता ठीक है अधिक मातरा में अगर आप शक्कर का प्रियू करते हैं शक्कर लेते हैं तो ये दातों के इनेवल नामक पदार्थ को धीरे धीरे कम कर देता है या समाप्त कर देगा ठीक है तो आंसर के हो जागा आपका भी हो कबाएंसर करेंगे क्या होजागा किस से बनाई जाती है तो ना कार्न फ्लोर से बनाई जाती है ना ही आइसिंग सोर बनाई जाती है किस से बनाई जाती है जो आपका बचा हुआ तरल पदार्थ होता है उससे क्या बनाई जाती है ही आपकी भूरी शक्र बनाई जाती ठीक है यह तरल पदार था आपका सरक्रा से बना सकते हैं गन्यवा चुकंदर की सरक्रा से बना सकते हैं या इन में से कोई नहीं ठीक है तो किन से हम सुक्रोज सरक्र को बना सकते हैं ठीक है कौन सा ऐसा आपका सरक्रा है जिन में से हम सुक्रोज सरक्रा को बना सकते हैं आंसर करेंगे 48 का आपका क्या हो जागा A हो जागा B हो जागा C या D चले 48 का आंसर क्या हो जागा चले तो अगर हम बात करें सुक्रोज सरकरागी तो यह आपका किसे बना जाता है गन्यवा चुकंदर की सरकरागी ठीक है किसे गन्यवा चुकंदर की सरकराइब से हम क्या बना लेते है शुक्रोज शक्कर ठीक है जिसे क्या कहते है डाई सेकराइड कहते है क्या होता है आपका ये डाई सेकराइड होता है ठीक है क्या होता है डाई सेकराइड जो गन्यवा चुकंदर की सरकराइब से बनाया जा सकता इसको या इन में से कोई नहीं बना सकते है ठीक है अगर सभी होता तो ठीक था लेकिन इन में से कोई नहीं तो इन में से कोई ये कही आपका ऐसा है जिससे हम गुड़ को बना सकते है ठीक है चले 49 का आंसर करेंगे क्या हो जागा तो गुड़ की अगर हम बात करें किसकी देदेने के रस्ते गुड़ को बनाया जाता है तो आंसर क्या हो जागा आपका C हो जागा ठीक है क्या हो जागा C हो जागा Next question number 50 ठीक है Last question है आपका इस वीडियो का काया दा सुक्रो सरक्रा में पॉस्टिक तत्वों की मात्रा होती है कैसी होती है जो आपका सुक्रोज सरक्रा है आपका डाई सेकिराट है इसमें आपके जो पॉस्टिक तत्व है इनकी मात्रा कैसी होती है बहुत कम होती है या बहुत ज्यादा होती है या ना बहुत कम और ना बहुत ज्यादा या इन में से कोई नहीं तो कोई एक आंसर आपका ठीक है जो क क्या होता है शुक्रोज में अगर हम बात करें पॉष्टिक तत्वों की तो ये बहुत कम मात्रा में आपके पाए जाते हैं ठीक है क्या होता है बहुत कम मात्रा में बहुत ज्यादा में नहीं होते हैं ना बहुत कम और ना बहुत ज्यादा क्या होते हैं बहुत कम मात्रा में जो आपको पॉस्टिक तत्व पाया जाते हैं किसमें सुक्रोज सरकरा में ठीक है इसमें सुक्रोज सरकरा में ठीक तो इस वीडियो में हमने 26 से लेकर 50 तक आपके जो है question discuss किये है उमीद करते हैं समझ में आया होगा अगर एक बार में न समझाओ तो वीडियो को एक बार और देख लेना आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में नए questions के साथ अब हम बात करेंगे 51 से ठीक है 51 से आगे जो भी आपके cover करेंगे ठीक है 25 से 30 question तक चोटी चोटी वीडियो बनाएंगे बहुत ज्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाएंगे आप आसानी से देख लें बहुत ज्यादा जो है समय आपका खराब ना करेंगे ठीक है चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में बने रही हमार साथ तब तक के लिए thanks for watching and share the video अपने एक सायट है www.paperhacker.in इस पे जाओगे आपको बहुत सारा पढ़ने का material मिल जागा ठीक है झाल झाल